Hello guys, welcome back to our analysis video. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आज हमारी इंडियन मार्केट में कंप्लीटली एक नेगेटिव साइड की फॉल ही आती रही और हमारे निफ्टी और बैंक निफ्टी जो हमारे इंडियन इंडेक्सेस हैं उनमें कहीं ना कहीं हमें अराउंड 3% तक की इंट्राडे की फॉल देखने को मिल गई। अब दोस्तों कल के लिए हमारी क्या रणनीति रहनी चाहिए, क्या हमारे लेवल्स रहने चाहिए, किस डायरेक्शन में हमें अपने ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, वो सब चीजें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को दोस्तों बिल्कुल ध्यान से देखिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जैसा कि सबसे पहले हम दोस्तों निफ्टी पर आते हैं तो निफ्टी में आप देख पाएंगे कि आज ये एक ही कैंडल डेली टाइम फ्रेम पे सिर्फ ये एक कैंडल ही हमारे 3.5% तक की मूव हमें दे चुकी है। और मैंने आज सुबह ही आपको प्री मार्केट सेशन में भी बता दिया था कि हमारे जो ग्लोबल क्यूज है वो हमें क्लियरली इंडिकेशन दे रहे हैं कि आज हमारी इंडियन मार्केट जो है वो रेड ओपनिंग हमें देगी। और उसके बाद मैंने आपको ये बताया था कि मैंने आपको हर चीज अपने कल की वीडियो में बता दी है, तो उसी प्लान के अकॉर्डिंगली हम ट्रेड करके चलेंगे। और प्लान के अकॉर्डिंगली अगर आप देखेंगे तो मैं थोड़ा छोटे टाइम फ्रेम पे आके आपको अपनी ड्राइंग्स को वापस से प्लॉट करूंगा। तो मैंने आपसे कहा था कि अगर हमारी मार्केट इसी रेंज, इस सपोर्ट जोन को ब्रेक कर देती है तो हम अपना डायरेक्टली एक ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे और एक बहुत अच्छा खासा टारगेट निफ्टी के अंदर हम अचीव करेंगे। और एग्जैक्टली दोस्तों यही सिनेरियो हमें मिला भी। अब कल के लिए दोस्तों हमारी निफ्टी के अंदर क्या रणनीति रहनी चाहिए तो मैं आपको बता देता हूं। अब निफ्टी अगर आप देख पाएंगे डेली टाइम फ्रेम पे, जैसा कि मैंने आपको दिखाया, एक ओवर स्ट्रेच हो चुका है। तो कहीं ना कहीं निफ्टी को थोड़ा सा हो सकता है कि अब वॉलेटाइल मूव्स हमें निफ्टी दे, एक काइंड ऑफ थोड़ी सी कंसोलिडेशन या फिर एक थोड़ी सी करेक्शन हमें मिले, उसके बाद ही कंटिन्यूएशन मूव हम निफ्टी के अंदर एक्सपेक्ट करेंगे। तो उससे पहले दोस्तों मैं आपके लिए निफ्टी के लिए लेवल्स लेकर आया हूं। तो निफ्टी जब तक इन लेवल्स को होल्ड कर रहा है तब तक हम निफ्टी में कहीं ना कहीं अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे ही नहीं। पॉजिटिव साइड के लिए दोस्तों जो इसको एज ए रेसिस्टेंस फेस होगा वो आपका 17,180 का लेवल है। अगर ये ब्रेक होता है तो आप निफ्टी में पॉजिटिव साइड की एक स्कैल्प अपॉर्चुनिटी अच्छी खासी ढूंढ सकते हो। बट अगर हमारा एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन, जो कि मैं दोस्तों हमारा क्रूशियल एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है 17,000 के अराउंड का लेवल, ये अगर ब्रेक होता है तो आप नेगेटिव साइड पे निफ्टी में फर्दर एक वापस से एक अच्छी खासी फॉल आती हुई देख सकते हो। अब आते हैं दोस्तों हमारे अगले इंडेक्स पे, जो कि आपका बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी की दोस्तों मैं आपसे बात करूं तो बैंक निफ्टी में मेरी कोई रॉकेट साइंस एनालिसिस नहीं है। बैंक निफ्टी में अगर आपको मैं थोड़ा सा बड़े टाइम फ्रेम पे आके दिखाऊं तो बैंक निफ्टी अपने सपोर्ट्स को होल्ड कर चुका है, जो कि प्रीवियसली आप देख पाएंगे यहाँ पे भी कहीं ना कहीं इसको एक वॉलेटाइल मार्केट ने सपोर्ट फाइंड करी बार बार, यहाँ पे भी कहीं ना कहीं ब्रेकआउट एक सपोर्ट लेने आया था पर ब्रेकआउट दे दिया, उसके बाद एज अ रेसिस्टेंस इसको ये फेस हुआ था। अब एग्जैक्टली मार्केट में वहीं से सपोर्ट वापस आई है और कहीं ना कहीं एक उससे ऊपर ही कहीं ना कहीं हमें क्लोजिंग मिली है। अब दोस्तों कल के लिए बैंक निफ्टी में मेरे लिए क्या रणनीति रहने वाली है, क्या किस रूल के हिसाब से मैं ट्रेड करना अपना एक पसंद करूंगा, तो मेरे लिए जब तक ये लेवल एक सपोर्ट का काम कर रहे हैं, जब तक मैं बैंक निफ्टी में नेगेटिव साइड की अपॉर्चुनिटी बिल्कुल भी फाइंड नहीं करूंगा, क्योंकि निफ्टी की तरह बैंक निफ्टी भी एक ओवर स्ट्रेस टेरिटरी में आ चुका है। जैसे ही दोस्तों हमें बैंक निफ्टी ब्रेक देगा एक हमारे इंपॉर्टेंट लेवल का, जो कि आपका 36,350 के अराउंड का लेवल है, हम इसमें नेगेटिव साइड की अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे। बट उससे पहले दोस्तों आप देख पाएंगे तो अगर मेरे को बैंक निफ्टी में पॉजिटिव साइड के लिए एंट्री एग्जीक्यूट करनी है तो एक मेरे को वेट करना होगा कि मेरा एक इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक हो, जो कि मेरा 37,100 के अराउंड का लेवल है। जैसे ही दोस्तों मैं इसको पहले करेक्ट कर देता हूँ, जैसे दोस्तों मेरा ये 37,100 का लेवल ब्रेक होगा, मैं इसके अंदर एक पॉजिटिव साइड की भी अपॉर्चुनिटी बहुत इजीली आती हुई देख सकता हूँ। उससे पहले दोस्तों हो सकता है कि इस रेंज के अंदर मार्केट एक कंप्लीटली वॉलेटाइल मूव्स आपको दे और कहीं ना कहीं आपके इसमें सिर्फ एसएल ही हिट हो, तो उसके आप वेट करिएगा कि इन लेवल्स का ही ब्रेकआउट आपको मिले, उसके बाद ही कहीं ना कहीं आप अपने ट्रेड एग्जीक्यूट करने की कोशिश करिएगा। अब आते हैं दोस्तों हमारे बेस्ट 4 इंट्राडे स्टॉक्स में, जो कि मैं आपके लिए इंट्राडे के लिए लेके आया हूं कल के लिए। सबसे पहला स्टॉक जो दोस्तों मैं आपके लिए लेके आया हूं वो है आपका बजाज फिनसर्व। बजाज फिनसर्व की मैं आपसे बात करूं तो दोस्तों थोड़ा सा आप देख पाएंगे डेली 1 our के टाइम फ्रेम पे एक सपोर्ट आपको फाइंड हो रही होगी यहाँ पे एग्जैक्टली आप देख पाएंगे। थोड़ा सा आपको डेली टाइम फ्रेम पे आके दिखाता हूं मैं आपको कि एग्जैक्टली मार्केट बार बार इसी रेंज के आसपास आके सपोर्ट फाइंड कर रहा है। एग्जैक्टली यहाँ पे सपोर्ट फाइंड करी, यहाँ पे सपोर्ट फाइंड करने के बाद एक अच्छा मूव दिया और एग्जैक्टली थर्ड टाइम एक kind of double triple bottom का भी पैटर्न हम इसको कह सकते हैं और एक अच्छी खासी सपोर्ट हमें इसमें आती हुई दिख रही है। अगर दोस्तों कल मार्केट पॉजिटिव रहती है, नेगेटिव रहेगी तो दोस्तों हम इसमें इस सपोर्ट जोन के ब्रेक होने का वेट करेंगे। बट अगर पॉजिटिव रहती है, कल कंप्लीटली एक कंसोलिडेशन मार्केट रहती है, कंसोलिडेटेड मार्केट, तो हमें वेट करना होगा कि एक हमारा इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक हो, जो कि आपका 15,755 के लेवल है। जैसे दोस्तों ये लेवल ब्रेक होगा आपको इसके अंदर पॉजिटिव साइड पे एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों टारगेट आपका पॉजिटिव साइड पे क्या रहने वाला है, टारगेट आप अपना 1:2 का रख के चलेंगे और जो आपका स्टॉप लॉस है वो आप इसके अंदर बहुत ही छोटा अराउंड अपना 60 to 70 rupees का स्टॉप लॉस लगा के चल सकते हो। अब आते हैं दोस्तों हमारे अगले स्टॉक पे, जो कि आपका डल भारत। डल भारत में दोस्तों आपको एक क्लियर प्राइस एक्शन देखने को मिल रहा होगा कि एग्जैक्टली बार बार इसी ट्रेंड लाइन के पास से कहीं ना कहीं हमें सपोर्ट देखने को मिल रही थी। मैं आपको दिखा देता हूँ, exactly first time support, second time और थर्ड टाइम भी दोस्तों कहीं ना कहीं आप देख पाएंगे कि वापस से सपोर्ट लेता हुआ हमें ये दिख रहा है। तो जैसे ही कल अपने ये प्रीवियसली जो उसको एज ए सपोर्ट फेस हो रहे थे, आप यहाँ पे सपोर्ट, यहाँ पे इसको रेजिस्टेंस, तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि इसी रेंज के आसपास बायर्स और सेलर्स दोनों ही एक्टिव हो रहे थे। तो इसके ब्रेक होने के बाद ही कहीं ना कहीं हम अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अब दोस्तों लेवल की मैं आपसे बात करूं तो लेवल आपका एक इंपॉर्टेंट जो कि बनता हुआ इसमें हमें दिख रहा है वो आपका 1880 का लेवल। जैसे दोस्तों आपका 1880 का लेवल ब्रेक होगा, आप इसमें जो अपना टारगेट लगा के चल सकते हैं वो 1:2 का लगा के चल सकते हैं, और जो आपका स्टॉप लॉस रहने वाला है वो इसके अंदर बहुत ही छोटा रहने वाला है, 5 to 6 rupees का स्टॉप लॉस आपका इसके अंदर रहने वाला है। अब इसके अंदर दोस्तों मैं आपकी नेगेटिव साइड की बात करूं कि हो सकता है कि कल ये नेगेटिव साइड की भी ब्रेकआउट हमें दे दे, तो मैं इसके अंदर आपको कोई लेवल नहीं दूंगा। जैसे ही दोस्तों कल हमें ये ब्रेक दे देगा हमारे इस ट्रेंड लाइन का, हम इसके अंदर नेगेटिव साइड की ट्रेड भी डायरेक्टली एग्जीक्यूट करके चल सकते हैं। अब दोस्तों आते हैं हमारे अगले स्टॉक पे, जो कि आपका और मेरा कल का फेवरेट स्टॉक इन्फोसिस। दोस्तों इन्फोसिस की बात मैं आपसे करूं तो थोड़ा सा आप पहले प्राइस एक्शन को समझने की कोशिश करिए कि क्या प्राइस एक्शन हमें देखने को मिल रहा है इसके अंदर, कि एक ही ट्रेंड लाइन है जो कि बहुत पीछे से रिस्पेक्ट होती हुई आ रही है इन्फोसिस के अंदर, और कहीं ना कहीं इसी ट्रेंड लाइन के पास मार्केट बार बार सपोर्ट फाइंड कर रहा था और इसी सपोर्ट का कहीं ना कहीं हमें एक ब्रेकआउट मिल चुका है। अगर कल दोस्तों हमें, मैं इसके अंदर कंप्लीटली नेगेटिव हूं कल के लिए भी, अगर ये कल पॉजिटिव जाता है तो मैं कंप्लीटली इसको अवॉइड करूंगा। अगर ये हमें ब्रेक दे देता है 1724 के अराउंड के लेवल का, तब कहीं ना कहीं इसके अंदर 1725, 1724 ये आपकी एक रेंज है। जैसे ये रेंज ब्रेक होगी आपको एक नेगेटिव साइड में बहुत अच्छी खासी फॉल इन्फोसिस के अंदर देखने को मिल सकती है। टारगेट आपका दोस्तों नेगेटिव साइड पे जो रहने वाला है वो आपका 1:2 का रहने वाला है, और जो आप इसके अंदर अपना स्टॉप लॉस लगा के चलेंगे वो स्टॉप लॉस आप बहुत ही छोटा रख के चलेंगे, अराउंड 5 to 6 rupees का स्टॉप लॉस आप इसके अंदर रख के चल सकते हैं। अब आते हैं दोस्तों हमारे आखिरी स्टॉक पे, जो कि आपका मेटल सेक्टर्स का नेशनल एल्यूमिनियम। नेशनल एल्यूमिनियम की दोस्तों मैं आपसे बात करूं तो आप देख पाएंगे इसके अंदर भी एग्जैक्टली हमें एक ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही है। मैं जरा इसको डिलीट कर देता हूं पहले जी। आप देख पाएंगे इसी ट्रेंड लाइन के पास कहीं ना कहीं इसको बार बार सपोर्ट फाइंड हो रही है और एग्जैक्टली वापस से ये अपनी सपोर्ट के आसपास ही हमें खड़ा हुआ दिख रहा है। अब दोस्तों कल के लिए इसमें हमारी क्या रणनीति रहेगी वो मैं आपको बता देता हूं। तो जब तक ये इन सपोर्ट्स को होल्ड कर रहा है और अगर कल आपका मेटल सेक्टर्स भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा आपको पॉजिटिव दिखते हैं तो आप कहीं ना कहीं नेशनल एल्यूमिनियम में डायरेक्ट अपनी एंट्री ले सकते हो और वेट कर सकते हो कि आपका एक इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक हो, जो कि आपका 102 के आसपास का लेवल है। जैसे ये लेवल ब्रेक होगा दोस्तों आपको एक पॉजिटिव साइड पे बहुत अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी नेशनल एल्यूमिनियम में देखने को मिल जाएगी। बट अगर आपका कल मेटल सेक्टर्स नेगेटिव रहते हैं और हमारा नेशनल एल्यूमिनियम इस ट्रेंड लाइन को तोड़ देता है, इस सपोर्ट जोन को तोड़ देता है, जो कि आप अब क्लियरली देख भी पाएंगे कि एग्जैक्टली आपकी एक 100 के आसपास की रेंज है ये, तो जैसे ये रेंज ब्रेकआउट हो जाएगी हम नेगेटिव साइड पे भी एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी ग्रैब करेंगे। अब दोस्तों दोनों ही साइड पे जो आपका टारगेट और स्टॉप लॉस, टारगेट आपका 1:2 का रहने वाला है और जो आपका स्टॉप लॉस है वो स्टॉप लॉस आप बहुत ही छोटा 0.5 रुपीज का स्टॉप लॉस नेशनल एल्यूमिनियम में रख के चल सकते हो। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के इंट्राडे स्टॉक्स। I hope मैंने आपको इंडेक्सेस के एनालिसिस और स्टॉक्स के एनालिसिस क्लियरली समझा दी होगी। अगर आपको दोस्तों वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना है, जैसे कि आप देख पाएंगे कि इसमें हम लाइव इंट्राडे की स्क्रीनशॉट्स, लाइव हमारे मार्केट के अपडेट्स देते रहते हैं, तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप उस पर क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों अपनी अगली वीडियो में। Thank you so much.